गुड मोनी स्वागत आप सभी का स्टेड़ी इंडिया यूट्व टेनल पर तो आए शुरू करते हैं आज़ां एसेज़ीडी कॉंसेवल का वीडियो नुमर फाइब जिसके इंदर हम बात करेंगे स्टेडी कॉंसेवल के एकजाम में पूछी जाने वाले Most Important Questions के बारे में जो कि आपके आने वाले सभी एकजाम के लिए भी काफी इंपोरेंट है इस लिस्ट वीडियो को पूरा जरूर देखे अगर अब तक आपने Study India यूटुब चैनल को सब्सक्राइब नी किया है तो सब्सक्राइब कर ले और हाँ नए वीडियो का नोटिफिकेसन पाने के लिए बेल आइकन बटन में किलिकर ना भूले यदि आप इस वीडियो की PDF फाइल प्राप्त करना चाहते ही तो आप हमारे Telegram गुर्प से जुड़ जाए जिसका लिंक वीडियो के नीचे description box में दिया गया है वीडियो को लाइक करें और share करें क्योंकि आपके लाइक और share से में motivation मिलता है चलिए इसे के साथ शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं पहला क्योंसन पहला क्योंसन है British Crown ने East India Company से भारत पर प्रभू सत्ता किस वर्स में प्राप्त की थी 1858 में 1858 में British Crown ने East India Company से भारत पर प्रभू सत्ता प्राप्त की थी करक मचली के खून का रंग कैसा होता है तो नीला करक मचली के खून का रंग नीला होता है किस धावक ने ताटा मुंबई मेरा थन 2019 का पुरूस का खिताब जीता है तो कोसमास लागेट ने कोसमास लागेट ने ताटा मुंबई मेराथन 2019 का पुरुस का किताब जीता है चलिए आगे बढ़ते ही और देखते हैं नेक्स्ट कोशन नेक्स्ट कोशन है लखनव में बड़ा इमाम बाड़ा का निर्मान किसके द्वारा क्या गया था आशीव उद्वाला की द्वारा लखनव में आशीव उद्वाला के द्वारा बड़ा इमाम बाड़ा का निर्मान किस राज्जे ने जनवरी 2019 में अमा घरे LED योजना शुरू किया था जम्मु कस्मिर का सयवदान कब लागू हुआ था 26 जनवरी 1957 को जम्मु कस्मिर का सयवदान 26 जनवरी 2019 को लागू हुआ था चलिए आगे बढ़ते ही और देखते हैं नेक्स्ट क्योसन नेक्स्ट क्योसन है भारति क्रान्ती की माता के रूप में किसे जाना जाता है? विकाजी रुस्तम कामा को भारति क्रान्ती की माता के रूप में जाना जाता है भारत प्रत्री का किसने शुरू की थी? डौक्टर भीम्राव अंबेड करने देखते हैं नेक्स्ट क्योसन नेक्स्ट कोशन है, कंचन जंगा स्रेणी में कितनी चोटिया है? तो पांच चोटिया, कंचन जंगा स्रेणी में पांच चोटिया है राष्टी मानवादिकार आयोग कब इस्ताफित क्या गया था चलिए आगे बढ़ते ही और देखते हैं next question next question है अंडमान तता निकोवार्द जीव समू में सबसे उची चोटी कौन सी है तो सेडल चोटी है भारत में ताजे पानी की सबसे बड़ी जील का नाम क्या है तो हुलर जील भारत में ताजे पानी की सबसे बड़ी जील हुलर जील है पाकिस्तान सब्द की रचना किस ने की थी? तो रहमत अली ने पाकिस्तान सब्द की रचना की थी चली है आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question नई इस कॉसर्ण है रख्त के ठक्के किसकी उपस्ते के कारण बनते हैं तो प्लेट्ट्लेट्स के कारण बनते हैं भारती महासागर में सबसे छोटा दियूप देश माल दियूप है जब sodium bicarbonate को अत्य दी गरम के जाता है तो क्या उत्पात बनता है तो sodium carbonate बनता है चलिए आगे बढ़ते ही और देखते हैं next question next question है Sophia किस देश की राजदा नहीं है तो बल्गेरिया की Sophia बल्गेरिया की राजदा नहीं Aid Forest Research Institute कि जिले में सी थे तो जोधफूर में Aired Forest Research Institute जोधफूर जिले में स्तिते किस भुगोल वेता को मानो भुगोल का जनम दाता कहा जाता है तो फेडरिक रेट जेल को फेडरिक रेट जेल को मानो भुगोल का जनम दाता कहा जाता है चलिए आगे बढ़ते ही और देखते हैं next question next question है इतिहास की पहली पूस्तक किस के द्वारा लिखी गई थी? तो हेरो डोटरस के द्वारा इतियास की पहली पुस्तर हेरो डोटरस के द्वारा लिखी गई थी हेरो डोटरस को इतियास की पिताबी कहा जाता है चलिए आगे बढ़ते ही और देखते हैं next question next question है ज्यानपिट पुरुसकार की प्रतम विजिता कौन थे? ज्यानपिट पुरुसकार के प्रतम विजिता थे? किस सहर में नोबल सान्ती पुरुसकार से सम्मानित के जाता है? ओसलो में नोबल सान्ती पुरुसकार से सम्मानित के जाता है यूरोपियन संग का मुख्याले कहां पर है? तो बुसेल्स में, बुसेल्स में येउपेण संग का मुख्याले हैं चलिया आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question Next question है, ओपेक का मुख्याले कहाँ पर इस्तीते तो विएना में विएना में ओपेक का मुख्याले इस्तीते Red Data Book में किसका विवरण दर्ज होता है? मद्धे पर्देस का पन्ना जिला हीरे की खानों के लिए प्रसिद है तो ये ता हमारा आज का S.A.S.D. कौस्टेवल का वीडियो नुमर 6 इसी के साथ आज का वीडियो ये इसमार्त होता है अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कामेंट और सेर करना बिल्कुल की ना भूले हम फेर बिलते हैं हमारे अगले S.A.S.D. कौस्टेवल के वीडियो नुमर 7 में तब तक के लिए थेंग्यू झाल झाल